Hello traders, I wish कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। और आज की वीडियो के अंदर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कि कैसे हम लोग algo trading कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट ब्रोकर्स के साथ में। प्लस आपको मैं बिल्कुल जीरो से एक्सप्लेन करूंगा। मैं मानता हूं कि आप लोग सीखना चाहते हो बिल्कुल जीरो से कि यार ये होता क्या है, किया कैसे जाता है और कैसे प्रॉफिट्स अर्न किए जाते हैं। देखो, हम लोग जो trading करते हैं इसके पीछे का सिंपल सा लॉजिक ये रहता है कि हमें खुद नहीं करना है, हमें सिस्टम को ऑटोमेट पे करके छोड़ देना है और जो भी इंडिकेटर्स हैं, जो भी strategies हैं, वो strategies रन होती रहें और हमारे प्रॉफिट्स अर्न होते रहें। ये हमारा बेसिक लॉजिक है। बात आती है कि algo trading की क्यों जाए और algo trading होती क्या है। एल्गो, क्वांट या फिर बहुत सारे इसके नाम हैं, जैसे automation trading बोलते हैं, आपने सुना होगा। तो ये होता क्या है, अपनी strategies को जो भी आप यूज़ कर रहे हो उसको आप कोडिंग के थ्रू या स्ट्रेटजी बनवा कर कोडर से, आपको खुद नहीं करना है, वो करवा कर आप इसको सिस्टम पे छोड़ सकते हो और जो भी प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट आएंगे वो आपकी स्ट्रेटजी के हिसाब से आपके अकाउंट में आने लगेंगे। आज भी अगर कोई मैनुअल trading करता है तो उसके पास कोई ना कोई स्ट्रेटजी होती है कि भाई देखो 200 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर हो, वी वैप के ऊपर हो कैंडल, तब मेरा बाय करो। तो ये सारी चीज़ें आप automation पे बहुत ईजिली इंप्लीमेंट करा सकते हो और आपको बहुत सारी चीज़ों का प्रॉफिट होने वाला है। उनमें प्रॉफिट्स की बात करें उससे पहले एक और ध्यान रखो कि हम इंडियंस के लिए ये चीज़ नहीं है, बट बाहर की कंट्रीज़ में अगर बात करें तो वो लोग पूरा काम automation पे ही करते हैं। उनका मेन फोकस रहता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर। वो क्या करते हैं, अच्छे से अच्छे इंडिकेटर डेवलप कराते हैं। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग पूरा दिन बैठ के मेहनत करते हैं और पाँच सौ हज़ार रुपये कमा कर सोचते हैं कि हमने कमाई की है। एक्चुअल में कमाई जो होती है, पैसा कमाना एक स्लो प्रोसेस होता है, बट जब ये फास्ट होने लगता है लाइक मशीन्स के थ्रू, ऑटोमेशंस के थ्रू, तो लोगों को लगता है कुछ गलत चीज़ हो रही है। एक्चुअल में ऐसा नहीं है। आपके अकाउंट में प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट डिपेंड करते हैं कि आप कितना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो लेकर चलते हो। अगर आप प्रॉपर स्ट्रेटजी से काम करते हो, आपकी स्ट्रेटजी प्रॉफिटेबल है, तो यकीन मानो सिस्टम कितने भी हों आपको प्रॉफिट ही कमा के देने वाले हैं। आप एक साथ दस ट्रेड भी कर सकते हो automation के थ्रू। मैनुअली इतना करना पॉसिबल नहीं है। कॉमन सी बात आती है। अब मैं इसके कुछ प्रॉफिट बता देता हूँ। देखो, प्रॉफिट्स की बात करूँ तो प्रॉफिट्स तो बहुत सारे हैं, बट कुछ गिने चुने मैं यहाँ पे समझाता हूँ। पहली चीज़ ये आती है कि आपका जो शेयर मार्केट में सबसे बड़ा दुश्मन है, जिसका नाम है लाइक डर और लालच, वो दोनों चीज़ों से आप बच जाते हो, क्योंकि automation में ये नहीं पता इसको कि प्रॉफिट चल रहा है, लॉस चल रहा है। ट्रेड होगी इंडिकेटर के ऊपर, प्रॉफिट हुआ तो बुक कर लेगा, नहीं हुआ तो ट्रेड बंद कर देगा, स्टॉप लॉस टच हो जाएगा, उसको कुछ नहीं पता। वो आपकी पूरी प्रॉपर स्ट्रेटजी जो आपने बनाई है उसी के ऊपर काम करने वाला है। दूसरी बात आती है automation trading के साथ साथ आप यहाँ पे कॉपी ट्रेड भी दे सकते हो। कॉपी ट्रेड का मतलब देखो, मैं आपको एक बेसिक समझा देता हूँ। मान लीजिए मैं हूँ, मैं ट्रेड करता हूँ, मेरे पास कुछ इंडिकेटर्स हैं, मैंने कुछ स्ट्रेटजी डेवलप कराई है और मेरे प्रॉफिट्स चल रहे हैं। प्रॉफिट चल रहे हैं तो मैं क्लाइंट को बोलता हूँ भाई देखो आप भी हमारे साथ अकाउंट ओपन कराओ या फिर हमारे साथ अकाउंट लिंक कर लो, तो हमारे software के साथ में आप अपना अकाउंट लिंक कर लेते हो। इससे क्या होगा, जो प्रॉफिट्स मेरे चल रहे हैं वो प्रॉफिट्स आपके अकाउंट में भी चलने चालू हो जाएंगे। ये बेसिक चीज होती है, कॉमन सी बात है। ये तो पोजिशनल ट्रेड्स हैं जो कि ऑटोमेशन से ही ली गई हैं, ध्यान रखो। जो ट्रेड्स ली जाती हैं, आप चाहे इंट्राडे करो, चाहे आप स्विंग ट्रेड करो, चाहे आप मंथली बेसिस पे ट्रेड करो, हमारे सिस्टम के थ्रू आप बहुत इजीली ट्रेड कर सकते हो। मान लीजिए कॉपी ट्रेड आप लिंक हो तो ये प्रॉफिट्स आपके अकाउंट में भी चलेंगे। इसी तरह अगर मान लीजिए आपने कोई इंडिकेटर डेवलप कराया, कोई स्ट्रेटजी डेवलप कराई और आपको लगता है कि वो प्रॉफिटेबल है, तो आप अपने लाइक भाई, अपनी बहन, उनके अकाउंट्स भी अपने साथ लिंक कर सकते हो। तो मेहनत आपने की है, सारा स्मार्ट वर्क आपने किया है, प्रॉफिट जो है वो आपके आपके रिश्तेदारों को भी मिल रहे हैं, आपके दोस्तों को भी मिल रहे हैं। तो ये चीज़ भी आप algo trading के थ्रू कर सकते हो। बाहर की कंट्री में बहुत सारे लोग करते हैं, बेसिकली बहुत सारे लोग करते हैं। वो लोग क्या करते हैं, वो खुद की स्ट्रेटजी डेवलप करते हैं और उस स्ट्रेटजी पर लोगों को ट्रेड कराते हैं। सीधी सी बात है, अगर प्रॉफिट्स होगा तो शेयरिंग होगी, नहीं प्रॉफिट्स होंगे तो कॉमन सी बात है भाई देखो लॉस मुझको भी हुए हैं, लॉस आपको भी होंगे। उसके बाद बात करते हैं सिस्टम क्लोज स्ट्रेटजी। इसमें क्या होता है, आपने सुबह सुबह अपना सिस्टम कनेक्ट किया, बेसिकली हम अपने सिस्टम को अब अपडेट कर रहे हैं। उसमें क्या होगा, अब आपको सुबह सुबह लैपटॉप खोलने की भी ज़रूरत नहीं है, आप परमिशन अलाउ कर दो कि मेरी ये स्ट्रेटजी automation trading पे रन कर दो, तो आपके नाम पे सिस्टम स्ट्रेटजी को रन करता रहता है, आपको देखने की भी ज़रूरत नहीं है। इसका फ़ायदा क्या हुआ, आप मान लीजिए ऑफिस जाते हो, आप हाउस वाइफ हो, आपके पास समय नहीं है, आपको घर का काम करना है, तो आप बस इतना ध्यान रखो कि आपने जब स्ट्रैटेजी बनाई थी ना, उस समय आप प्रेजेंट थे, आपने पूरी मेहनत करके स्ट्रैटेजी क्रिएट की है। क्रिएट करने के बाद बाकी काम सिस्टम पे छोड़ दो, कैसे काम करना है वो मैंने पूरी चैनल में प्लेलिस्ट आपको देने वाला हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। आप वीडियो देखकर भी समझ सकते हो, वरना ऊपर नंबर दिया है वो तो आपको पता ही है आपको कैसे उसको फॉलो करना है। तो फायदा क्या होगा, आप अपने सिस्टम को बंद कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। आपने मान लो रात को स्ट्रैटेजी बनाई कि देखो भाई मैं एसबीआई के अंदर थाउजेंड शेयर्स के अंदर काम करना चाहता हूँ, मुझे पता है कि एसबीआई का ट्रेंड ओवरऑल पॉजिटिव है और जैसे ही वो वीवैप के ऊपर जाए थ्री मिनट के टाइम फ्रेम पर तो मेरे थाउजेंड शेयर बाय कर लो और वन रुपीज़ का टारगेट मिलते ही मेरी ट्रेड बंद कर दो, अदरवाइज वो वीवैप के नीचे वापस आए तो मेरी ट्रेड बंद कर दो। तो ये स्ट्रेटेजी देखो आपको हाथों से भी करनी थी, हाथों से आपको वहां बैठना पड़ता, बट ऑटोमेशन पे आपने रात को ही उसको डिफाइन कर दिया, देखो सुबह ऐसा हो तो भाई ऐसा करना। तो अब सिस्टम काम करेगा आपके नाम पे, आप आराम से अपने ऑफिस जा सकते हो, आप जो काम करना चाहते हो वो कर सकते हो। तो ये एक बहुत ही बेस्ट चीज़ हुई। इसी के साथ में मैं अपने क्लाइंट्स को बोलता हूँ टाइम वैल्यू, मनी वैल्यू तो देखो पैसा तो यार आता रहता है, आप अगर ट्रेड करोगे, प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाओगे, आप अपनी स्ट्रैटेजी पर टिके रहोगे, सबसे अच्छी बात यह है कि आप अपनी स्ट्रैटेजी पर टिके रहोगे तो पैसा बनना तय है। बट मुद्दा वो है टाइम वैल्यू। अभी मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ और आप देख सकते हो मेरे अकाउंट में ट्रेड चल रही हैं, ऑटोमेटिकली चल रही हैं और ये चलती रहेंगी।
जब तक मेरा या तो सिग्नल ना आ जाए कि भाई ट्रेड बंद कर दो, या मेरा टारगेट ना आ जाए कि जितना मुझे चाहिए वो आ गया है। तो इससे फायदा क्या हुआ, देखो मनी वैल्यू तो मुझे मिल गई, ट्रेड चल रही है, प्रॉफिट्स बन रहे हैं। टाइम वैल्यू मुझे कैसे मिली कि मेरे नाम पर सिस्टम काम कर रहा है, मुझे कोई टेंशन नहीं है, मैं आपके लिए वीडियो बना सकता हूँ, मैं दूसरी चीज़ों को सीख सकता हूँ, बहुत सारे काम कर सकता हूँ, मैं अपना घूमने जा सकता हूँ, अपने ऑफिस जा सकता हूँ, अपने कॉलेज जा सकता हूँ, जो मैं करना चाहता हूँ कर सकता हूँ। तो ये भी automation trading आपको प्रोवाइड कराता है। तो इसी के साथ मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, आप चाहो तो इंट्राडे ट्रेड कर सकते हो, आप चाहो तो मंथली ट्रेड भी बना सकते हो। जैसे ये पोजीशन जो बनी थी ना, ये एक सिग्नल जनरेट हुआ है यूएसडी के ऊपर बाय सिग्नल। उस बाय के सिग्नल के साथ में ही मैंने यहाँ पे कुछ पोजीशंस क्रिएट की जो software के थ्रू ही की गई हैं, इसमें कोई भी मैनुअल ट्रेड नहीं है, ठीक है। सीधी सी बात आती है। अब आपको दिखाता हूँ कैसे क्या चीज़ें हुई हैं। ध्यान रखो, मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये सबके लिए एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप भी इस चीज़ को कर सकते हो, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। इसके अंदर कितना फंड यूज हुआ है वो मैं आपको बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर साफ दिखाता हूँ। देखो मैंने क्या किया, मैंने फ्यूचर लॉट को बाय किया 55 लॉट्स को 74.43 के ऊपर, ठीक है। ये मैंने इसका प्राइस यहाँ पे फिल करके रखा हुआ है 73.43, ठीक है। मेरा टारगेट है कि मेरा कहना है कि ये इस 28 जुलाई तक 75 को टच करेगा यूएसडी आईएनआर, क्योंकि इसके अंदर बाय का सिग्नल कंटिन्यू हुआ है। तो अगर ये 74.43 से 75 तक जाता है तो मुझे 31,000 रुपीज का प्रॉफिट 55 लॉट के ऊपर होने वाला है। मेरा प्रॉफिट नंबर वन। अब मैंने क्या किया, जब यार ये ऊपर जा ही रहा है तो कुछ ऐसा क्यों ना किया जाए कि मुझे एक दूसरी इनकम भी आ जाए। तो मैंने यहाँ पे स्ट्रेटेजी क्या यूज़ की, मैंने 75 की कॉल जो 28 जुलाई की है उसको मैंने 45 लॉट सेल कर दिए, जिसका प्राइस था 0.3262। यहाँ पे मैंने इसको सेल किया, ये आप देख सकते हो, इसका प्राइस भी जीरो बनना तय है एक्सपायरी वाले दिन। कॉमन सी बात है, क्योंकि इसके ऊपर जितना जाएगा वो हमारा लॉस होगा, पर ध्यान रखो हमने फ्यूचर का लॉट बाय किया है तो वो लॉस जो है यहाँ से रिकवर हो जाएगा। तो ये पैसा भी हमारी जेब में आना तय है, टोटल 14,500। अब क्या होगा, तीसरी चीज बात करें, अगर मार्केट साइडवेज चलती रहती है, मार्केट मतलब यूएसडी हमारा साइडवेज चलता रहता है, तो यहाँ पे मुझे जितना प्रॉफिट चल रहा है चलने दो, ऊपर से मुझे जो प्रॉफिट्स आएंगे वो 14,000 के आसपास मेरे अकाउंट में आने तय हैं, ठीक है। ये मैंने ऑप्शन सेलिंग की है तो ये तो मेरे अकाउंट में आने तय है। इसका मतलब है जो ये मैंने लॉस, ये जो प्रॉफिट है ना, ये प्रॉफिट को मैं यहाँ पे यूटिलाइज कर सकता हूँ कि मैं 14,000 तक का लॉस देख सकता हूँ यहाँ पे। पहली बात समझ में आया, आई थिंक मैंने क्या किया, ये सब कुछ ऑटोमेशन से आप भी इंप्लीमेंट कर सकते हो, कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों, ठीक है। अब बात करें फंड कितना यूज हुआ, आपको दिखाना चाहता हूँ। फंड यूज हुआ है one lakhs seventy two thousand. One lakh seventy two thousand के ऊपर प्रॉफिट्स कितने निकलेंगे, जरा इसको और इसको कैलकुलेट करते हैं। तो फाइनल प्रॉफिट 46,000 रुपीज हमारे अकाउंट में आने चाहिए। किस चीज के ऊपर, कि हमने बोला है कि यूएसडी ऊपर जाएगी, क्योंकि हमारे इंडिकेटर ने हमें अलर्ट दिया है कि भाई बाय का सिग्नल आ चुका है, आप बाय सिग्नल पे ट्रेड लेते रहो। तो बाय सिग्नल पे ट्रेड लेने से हमें 46,000 रुपीज बनने वाले हैं। कितने के अकाउंट के ऊपर, फंड कितना यूज हुआ, लाइक 1,72,000। एंड जो मंथली रिटर्न की बात करूं, लाइक 1,72,000 पे 45,000, 46,000, वो 26.55% बैठता है। आई थिंक ये एक डिसेंट अमाउंट होती है और टेंशन की बात हमें कुछ भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अगर ये नीचे गिरता है तो हम लोग डिलीवरी लेके चलने वाले हैं, क्योंकि हम तो इसको डिलीवरी में लेके चलने ही वाले हैं ना, सीधी सी बात आती है। प्लस ऊपर की जो कॉल स्ट्राइक प्राइस है उसको जीरो बनना तय है। तो ये strategies ऑटोमेशन पे जब आप ट्राई करोगे ना तो आपके अकाउंट में प्रॉफिट बनना भी तय है दोस्तों। कॉमन सी बात आती है, ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीजें करने से कोई फायदा नहीं होने वाला। जो चीज इजीली आपको मिल पा रही है, ऑटोमेशन सिस्टम प्लस कैसी कैसी strategies यूज की जाती हैं, वो मैंने पूरी एक्सप्लेन की है, ठीक है। सो आप भी कर सकते हो। तो ये हुआ automation trading होती क्या है। अब बात करते हैं जो automation trading के लिए हम लोगों को सेटअप है, एक बार जरा उसको एक्सप्लेन कर देता हूं कि कैसे आप लोग सेटअप कर सकते हो algo trading करने के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि अभी का हमारा ब्रोकर है, हम लोग Zerodha में automation trading करना चाहते हैं, तो उसके लिए क्या-क्या सेटअप चाहिए होगा, बिल्कुल स्टेप टू स्टेप मैं आपको समझा रहा हूं। बस इतना करते रहिए, आप खुद ब खुद अपना सिस्टम चालू कर सकते हो, ठीक है। इसके लिए आपको किन-किन चीजों की जरूरत पड़ने वाली है जरा ध्यान से समझिएगा। आपको इसके लिए हमारा बोर्ड जो है नेक्स्ट लेवल बोर्ड, उसकी जरूरत पड़ने वाली है, और आपको आपका डीमेट अकाउंट जो है उसको आप अपने क्रोम के अंदर लॉगिन करके रखिएगा प्लीज। देन थर्ड चीज जो हमें रिक्वायर्ड चाहिए वो है ट्रेडिंग व्यू अकाउंट। तो तीनों चीजें आपको चाहिए होती हैं और तीनों के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड की है, वहां से आप जाकर रजिस्टर कर सकते हो। अब बात आती है कि भाई करना क्या है। देखो स्टेप आपको पहले एक्सप्लेन कर देता हूं। सबसे पहले आप अपने Zerodha में लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद ये पेज आपका ओपन होना चाहिए। सेकंड स्टेप विल बी आपको नेक्स्ट लेवल बोर्ड में लाइक रजिस्टर होना है। आई थिंक रजिस्टर होना बहुत ईजी है, आप वो देख सकते हो। वो मुझे यहाँ पे एक्सप्लेन करने की आई थिंक जरूरत नहीं है। रजिस्टर करने के बाद आपका पूरा लाइक वहां पे आपको पेमेंट कंप्लीट करनी है। लाइक मैं दिखा देता हूं आपको, आपको डैशबोर्ड पे जाना है लाइक रजिस्ट्रेशन होने के बाद में, एंड आपको यहाँ पे ऑप्शन आता है कि गेट मेंबरशिप, वहां पे जाके आपको मंथली या फिर ईयरली जो भी आप प्लान लेना चाहते हो हमारा, आप वो ले सकते हो। उसके साथ ही नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, ट्रेडिंग व्यू। ट्रेडिंग व्यू आप ओपन करोगे, लॉगिन करोगे, सब कुछ आपको वीडियो प्रोवाइड की जाती है। उसके थ्रू आप जब यहाँ पे लॉगिन कर लोगे, लॉगिन करने के बाद आपको ध्यान रखना है कि डैशबोर्ड लाइक जो आपका नेक्स्ट लेवल बोर्ड डैशबोर्ड है उस पे जो ये सीक्वेंस वेबहुक यूआरएल होता है, ये होता है ट्रेडिंग व्यू के ऊपर काम करने के लिए। और अगर आप चार्टिंग के ऊपर काम करना चाहते हो तो आप चार्टिंग वेबहुक यूआरएल कॉपी कर सकते हो। मैं अभी यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ सीक्वेंस वेबहुक यूआरएल, क्योंकि मैं यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू से algo trading करना चाहता हूँ अपने सिस्टम पे। तो सबसे पहली चीज आती है आपको पेमेंट कंप्लीट करनी है, आपको यहाँ पे कॉपी करना है इसको और आपको जाना है अपने ट्रेडिंग व्यू अकाउंट के ऊपर। और यहाँ पे मैंने एक इंडिकेटर लगाया हुआ है कि भाई देखो सेल का सिग्नल आए तो सेल हो जाए, बाय का सिग्नल आए तो मेरा बाय हो जाए। यहाँ पे मुझे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद add alert on indicator, then नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे वेबहुक यूआरएल आपका ऐसा होगा, यहाँ पे आपके में कोई वेबहुक यूआरएल नहीं होगा।
आपको यहाँ पे वेबहुक यूआरएल पे क्लिक करना है अपने ट्रेडिंग व्यू पे और जो वेबहुक यूआरएल आप कॉपी करके लाए हो नेक्स्ट लेवल बोर्ड से उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। आई थिंक यहाँ तक का स्टेप कंप्लीट हुआ और इसको एक बार क्रिएट कर दीजिए तो नेक्स्ट टाइम जब आप यहाँ पे अलर्ट क्रिएट करोगे तो आपका ये वेबहुक यूआरएल ऑलरेडी यहाँ पे सेव हो जाता है। तो ये चीज आपको करनी है। तो ये हुआ आपका फर्स्ट स्टेप। अब बात आती है कि आपको अपने Zerodha डीमेट अकाउंट की एपीआई कनेक्ट करनी है हमारे नेक्स्ट लेवल बोर्ड के साथ। वो कैसे की जाएगी, उसके लिए आपको सिंपल सा स्टेप है। पहले तो आपको पेमेंट कंप्लीट करनी है। मैं फिर कहता हूं विदाउट पेमेंट ये काम नहीं करता है। यहाँ पे आप जाएंगे, फिर नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पे टूल्स एंड हेल्प पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका रिसोर्सेज पे क्लिक करना है। यहाँ पे रिसोर्सेज पे क्लिक करने के बाद में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे दिखाई गई हैं, जरा ध्यान से समझिएगा। बहुत ही सिंपल, वीडियो को आराम आराम से समझ के आप कंप्लीट कर सकते हो। आप क्या करोगे, जो नीचे की तरफ जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको एपीआई डैशबोर्ड यूआरएल दिखाई देगा, ठीक है। हमारा जो है वो है Zerodha काइट, हम Zerodha में काम करना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे एक नई लिंक ओपन हो जाएगी। मैं इस पे क्लिक करता हूं एंड यहाँ पे मैं अपनी डिटेल फिल करके इसको कंटिन्यू कर लेता हूं। मैंने यहाँ पे डायरेक्टली साइन इन किया है। आपको क्या करना है, अपनी पूरी डिटेल फिल करनी है। कैसे समझिए, आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करना है और साइन अप पे क्लिक करने के बाद में आपकी पूरी डिटेल, लाइक आपका Zerodha में जो मेल एड्रेस था वो, आपका नाम जैसा कि Zerodha में है, एक नया पासवर्ड बना लीजिए, सेम टू सेम Zerodha जैसा भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अपना फोन नंबर जो आपका रजिस्टर है आपके डीमेट अकाउंट में और आप कहाँ पर रहते हो, किस स्टेट में रहते हो, वो यहाँ पे फिल करो और इसको ओके करके आप यहाँ पे साइन अप करोगे तो साइन अप करने के बाद में आपका पूरा एंट्री हो जाएगी, ठीक है। मेरी ये सारी चीजें ऑलरेडी हुई हुई हैं तो मैं यहाँ पे साइन इन कर लेता हूँ। करने के बाद मेरा कुछ टर्मिनल ऐसा दिखाई देता है। मेरा वैसे बेसिकली आप देख सकते हो कैंसिल हो चुका है। मैं आपके लिए एक नया ऐप यहाँ पे क्रिएट करके दिखाता हूँ कि कैसे हमें वो क्रिएट करना है। हमें यहाँ पे क्रिएट न्यू ऐप पे क्लिक करने से पहले क्या करना है, बिलिंग सेगमेंट में जाना है। बिलिंग सेगमेंट पे जाने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कनेक्ट यूजिंग काइट पे क्लिक करना है। आपका जैसे यहाँ पे इसको क्लिक करोगे तो आपका जो डीमेट अकाउंट है वो यहाँ पे लिंक हो जाएगा। ध्यान रखने की बात है कि आपका जो पैसा होता है एपीआई का वो आपके डीमेट अकाउंट से कटने वाला है। आप इसको यहाँ पे अनलिंक भी कर सकते हो ताकि नेक्स्ट मंथ आपका ऑटो रिन्यूअल ना हो, ठीक है। तो ये चीज आप इजीली कर सकते हो। उसके बाद में हम जाते हैं माई प्रोफाइल के ऊपर, माई ऐप के ऊपर। यहाँ पे हमें एक नया ऐप क्रिएट करना है, तो उसके लिए क्या-क्या चीजें करनी है, चलो क्रिएट न्यू ऐप पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप है, ये आपको बताएगा कि कितने चार्जेस वगैरह लग रहे हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं नाम डाल देता हूँ कि भाई मैं यहाँ पे काम करना चाहता हूँ, एक्सप्लोसिव ट्रेड करके नाम डाल देते हैं। एंड यहाँ पे आपको ध्यान रखना है आपका Zerodha क्लाइंट आईडी डालना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कुछ भी, लाइक क्यू यू फाइव फाइव एंड ये आपका डाल दिया। उसके बाद आपको जो यहाँ पे डालना है, यहाँ पे डालना होता है रीडायरेक्ट यूआरएल। अब ये कहाँ से मिलता है, इसके लिए आपको जाना है दोबारा से नेक्स्ट लेवल बोर्ड के ऊपर, जहां से हम आए थे ना एपीआई डैशबोर्ड यूआरएल पे, उसके ठीक ऊपर की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पे रीडायरेक्ट यूआरएल लिखा हुआ है। हम यहाँ पे इस वाले यूआरएल को कॉपी कर लेंगे। ठीक, कॉपी करने के बाद अगेन हम जाएंगे ऐप पे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, बस आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप लिखेंगे आई अंडरस्टैंड और आप इसको ओके पे क्लिक कर देंगे। जैसे कि आप जानते हो मेरा ऑलरेडी बना हुआ है, यहाँ पे ओके पे क्लिक करते ही आपका जो ऐप होगा वो बनकर तैयार हो जाएगा और वो कुछ ऐसा दिखाई देगा। यहाँ पे मेरा कैंसिल दिखा रहा है क्योंकि मैं इस अकाउंट में काम नहीं कर रहा हूँ। आपका यहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ दिखाई देगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपका यहाँ पे जो नाम है वो दिखाई देगा, आपका जो रीडायरेक्ट यूआरएल है वो भी दिखाई देगा, सारी चीजें आपको दिखाई देंगे। आपको जिन जिन चीजों की जरूरत है वो आपको मैं बता देता हूँ किन किन चीजों की जरूरत है। आपको क्या करना है, आपका बेसिकली नेक्स्ट लेवल बोर्ड पे जाएंगे। अब नेक्स्ट लेवल बोर्ड पे जाने के बाद में डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे। डैशबोर्ड पे क्लिक करने के बाद में नेक्स्ट स्टेप होगा, आपको एपीआई क्रेडेंशियल पर जाना है। ठीक है, एपीआई क्रेडेंशियल पे हम चले जाते हैं। यहाँ पे ऊपर देखो, ये एपीआई क्रेडेंशियल पे हम चले जाते हैं। जाने के बाद में नेक्स्ट हमारा क्या होने वाला है, हम Zerodha में एपीआई ऐड करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे ऐड एपीआई करूंगा। ऐड एपीआई करने के बाद मैं यहाँ पे नाम डालूंगा उस ऐप का जो मैंने क्रिएट किया है। आप अपना नाम जो भी हो सकता है, लाइक यहाँ पे एक्सप्लोसिव ट्रेड डाल सकते थे, आप अपना नाम डाल सकते थे। तो मैंने इसको कॉपी किया, यहाँ पे नेम को कॉपी करके मैं वापस गया और यहाँ पे मैंने ऐप का नाम डाल के यहाँ पे पेस्ट कर दिया। नेक्स्ट स्टेप जो है एपीआई की, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको हम यहाँ से कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद में इसको आपको एपीआई की को यहाँ पे डाल देना है। ठीक है, और थर्ड स्टेप जो रहेगा यहाँ पे आपका बेसिकली वो आपको यहाँ पे करना है शो एपीआई सीक्रेट। ठीक है, ये दो चीजें इंपॉर्टेंट होती है, एपीआई की और एपीआई सीक्रेट। यहाँ पे जैसे ही शो होगा इसको कॉपी करके हमें क्या करना है, उसको यहाँ पे डाल देना है। ठीक है, उसके बाद में आपको यहाँ पे सेव Zerodha कर देना है, दैट्स इट. और उसके बाद आपका ये ऐप कट जाएगा, इसको कट कर देंगे। मेरा ऑलरेडी यहाँ पे बना हुआ है, आप देख सकते हो ये मेरा ऑलरेडी यहाँ पे कनेक्टेड है। अब हमें क्या करना होता है, सुबह सुबह बेसिकली क्या करना होता है, इसको ऑन करना होता है। ये ऑन कैसे करना है मैं आने वाली वीडियोस में आपको बिल्कुल जीरो से बताऊंगा, बट अभी ध्यान दो हमने क्या क्या चीजें की हैं। हमारा जो डीमेट अकाउंट है वो लॉगिन किया है, हमने नेक्स्ट लेवल बोर्ड ओपन किया, नीचे टूल्स एंड हेल्प पे गए, वहां पे जाके हमने क्लिक किया रिसोर्सेज के ऊपर, देन वहां पे हमने अपनी एपीआई डैशबोर्ड में लॉगिन किया जो Zerodha का है। उसके बाद वहां से जो डिटेल्स थी वो सभी डिटेल्स हमने यहाँ पे एपीआई क्रेडेंशियल के ऊपर आए और यहाँ पे अपनी एपीआई कनेक्ट की, कहाँ पे क्लिक करके Zerodha एपीआई के ऊपर, और यहाँ पे अपना नाम डाला, जो हमारा ऐप का नाम है वो यहाँ से आप कॉपी करके डाल दोगे एंड अपनी एपीआई की और एपीआई सीक्रेट आप यहाँ पे डालोगे और सेव कर दोगे। तो इतना स्टेप करना होता है automation trading सेटअप करने के लिए। जैसा कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी क्या-क्या चीजें की हैं, हमने यहाँ पे अपना जो सीक्वेंस वेबहुक यूआरएल है उसको कनेक्ट किया है अपने ट्रेडिंग व्यू से। अब आपका जो काम होने वाला है वो कैसे होने वाला है एक बार ध्यान से समझिए।
जब भी कोई इंडिकेटर है, लाइक ये इंडिकेटर है, यहाँ पे सेल का सिग्नल आएगा तो यहाँ पे जैसे ही अलर्ट आपका सेव है ना, यहाँ पे जैसे देखो यहाँ पे अलर्ट सेव है, अब जैसे ही यहाँ पे सेल का सिग्नल आएगा तो सेल के सिग्नल के अंदर हमें क्या करना होता है, हमें यहाँ पे कोड डालना होता है। कोड कैसे डालते हैं वो मैंने वीडियो आ रही है, थोड़ा सा वेट कीजिए, वीडियोस आप पूरी देख सकते हो। प्लेलिस्ट अगर आप इस प्लेलिस्ट को पूरा देखते हो देन आपको किसी से कोई चीज पूछने की जरूरत नहीं है। आप फर्स्ट वीडियो से लास्ट वीडियो तक अगर देख लेते हो तो उसमें मैंने सारी चीजें एक्सप्लेन की है कि कैसे आपको कोड क्रिएट करना है। हमने यहाँ पे से जो डैशबोर्ड पे से लाइक सीक्वेंस वेबहुक यूआरएल था उसको केवल यहाँ पे पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद मैसेज बॉक्स के अंदर हमें कोड डालने होते हैं। कोड कैसे क्रिएट करना है वो आप हमारी आने वाली अदर वीडियोस के अंदर देख सकते हो। मैंने पूरी सीरीज में वीडियो क्रिएट की हुई है, एक एक कोड कैसे क्रिएट करना है। तो बस इतना ही सेटअप कंप्लीट करना होता है, ध्यान रखने की बात है, और कोई भी सेटअप नहीं चाहिए होता है। ठीक है, सो इस तरीके से हम लोग automation trading कंप्लीट कर सकते हैं। एंड आपको एक और बात बता देना चाहता हूं, अभी हमने यहाँ पे ट्रेडिंग व्यू के बारे में समझा, सेम इसी तरीके से हम लोग चार्टिंग पे भी करते हैं। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहां पे अगर आप चार्टिंग पे काम करना चाहते हो तो चार्ट इंक के साथ भी हमारा सिस्टम प्रॉपरली वर्क करता है, वहां पे जाके आप अपना सेटअप कंप्लीट कर सकते हो। अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो मैंने यहाँ पे आपको स्क्रीन पे नंबर दिया है, वहां पे कांटेक्ट कर सकते हो। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में कुछ नंबर्स दिए हैं जो कि हमारे सपोर्ट टीम मेंबर्स के ही हैं, आप वहां पे कांटेक्ट कर सकते हो। हम खुद आपकी हेल्प करेंगे आपका सेटअप कंप्लीट कराने में, और जो भी चीज़ें आपको रिक्वायर्ड है वो चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी, लाइक स्ट्रैटेजीज से लेकर इंडिकेटर्स से लेकर लाइक पर्सनल सपोर्ट तक कि क्या इशू आपके सामने जनरेट हो रहे हैं। सो आई विश कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही ज़्यादा ईजी चीज़ें वहाँ पे मैंने समझाई है जो कि आप अपनी trading स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। सो इसी के साथ वीडियो बंद करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।